नमस्का फ्रेम मैं हुई चंदर्ण पटेल ओर दीखिए आज मैं बात करने जा रहा हूं कुछ दस ऐसे स्टॉक पे जो कि आप पक्का करोणपती बन जाएंगे बदल देगी आपकी जिन्दगी बहुत ही जबरदस स्टॉक है जो कि रॉकेट की तरह चलते है और अगर हम इस स हम बहुत ही बढ़िया रिटन बना पाएं देखिए जो हमारे लिस्ट में पहली कंपनी है उसका नाम है बजाज फाइनेंस अगर हम इस स्टॉक की बात करें तो 52 अगर हाई की बात करें तो 778 का 52 हाई है और 52 अगर हम लो की बात करें तो 5220 का 52 लो है मार्केट के अपलाइजेसन लगबग 3,049,812 करोण की मार्केट के अपलाइजेसन है और अगर हम इस स्टॉक की सेयर होल्डर्स के बात करें तो लगबग 8.2 लाग सेयर होल्डर्स है देखिए वन येर में लगबग ये 15 केवल 15% माइनस है और वन मन्थ में ही आपको गिरावर देखने को मिल लगबग ये और ये कंपनी लार्ज केवल जो की कंजूमर फाइनस में ये काम करती है अगर देखिए इस स्टॉक की अगर हम बात करें तो लगबग ये 5,756 रुपे पे ये ट्रेड कर रही है और अगर हम इस स्टॉक की चार्ट की बात करें तो आप देख सकते हैं जो चार्ट है देखिए ये मंतली चार्ट है और जो सपोर्ट का लेबल देखने को मिल लगबग बावन सो रुपे के आसपास है 5,200 रुपे के आसपास अगर यहां से करेक्शन होता है तो लगबग आपको यहां पे 4,800 से लेके 4,400 के आसपास ये से इस स्टॉक की बावब करें तो ये भी एक लार्ज के आई टी सेक्टर की कमपणी है बावन बीख हाई की बात करें तो 1215 रुपे का बावन बीख हाई है बावन बीख लो लगबग 877 का बावन बीख लो देखने को मिल ला है मार्केट के अप्लाइजेसन लगबग 3,636 करो भी बहुत अच्छा देती है लगबग 4% के आसपार देती है क्योंकि अभी रिसेंट में इसने डिविदेंट चोथी बार इसने डिविदेंट दिया है जो कि बहुत ही बढ़ी है आप देखिए लगबग यह 1010 रुपे का डिविदेंट दे रही है आप देख सकते हैं और यह 18 रुपे का जब दिया था जब यह बहुत ही ऊपर थी और यह लगबग जबग नौसो रुपे के आसपास बहुत ही बड़ा सपोर्ट लेबल बनता था फर्स्ट बाइंग आपकी यहां पर होनी चाहिए और स्टॉप लॉस आपका जरूर यहां पर लगना चाहिए अब वेट करिए अगर यह स्टॉप लॉस तोड़ता है तो फिर से आपको 800 की बाइंग जो सेकेंड बाइंग देखने को मिलेगी वो लगबग 800 रुपे के आसपास आपको देखने को मिलेगी देखे और सारे जो जो हमारे तीसरे नमबर पे जो स्टॉप है उस स्टॉप का नाम है देखे उस स्टॉप का नाम है दीपक नाइट्रेड अगर हम दीपक नाइट्रेड की बात करें तो आप देख सकते हैं इस स्टॉप का एक बहुत ही पॉपलर यह स्टॉप है और भी ही बढ़ी है ईस टा के है और यह मीड कैप है जो कि केमिकल कोमोडिटी केमिकल में यह काम कर रहे हैं और अगर हम बांड भीक हाई के बात करें तो 24002 रुपए के आसपास यह ट्रेड कर रहे है और 1681 रुपे के आसपास बाउन बिक लो है इसका और 25,27 करोड के आसपास इस स्टॉक का मार्केट के अपला है यहाँ पर देखिए यह भी ज़्यादा गिरी नहीं हुए यह कंपनी लगवाग अठार रुपे के आसपास यह ट्रेड कर रही है और अगर हम इस स्टॉक की बात कर लें तो देखिए जो हाई आपको देखने को मिलना है वो तीन हजार का हाई है और वहां से देखिए ये support का label इसका भी same support का label है ये अगर ये support का label तोड़ता है देखिए जो support का label है वो लगबग 1680 के आसपास है आप यहां पर first buying करिए लगबग और अगर वहां से correction होता है तो आप wait करिए एक अच्छे label की लगबग 1400 के आसपास ठीक न है और जो हमारे next company है next company का नाम है जोती रेजीन देखिए ये भी एक हमने commodity chemical से लिया है जो की small cap company है one year में लगबग 210 परसेंट का return दिया है return तो और भी ज्यादा है लेकिन आपको यहां पर देखने को मिला है और 1818 रुपे का यहां पर bound big high है 341 रुपे का bound big low है market के अपलेजिशन बहुत ही छोटा है लगबग 1387 करोन का market के अपलेजिशन है share holders लगबग 28.7 के share holders है देखें अभी लगबग 1133 के भाव पर यह मिल लई है अपने को और अगर हम इस stock की bound big मतलब एक high की बात करें तो 1800 रुपे के उपर है और जो support का label है वो लगबग 800 रुपे के आसपास मिलता है देखें यह मेरे को ऐसा लगता है कि 800 रुपे के आसपास इसका support का label आएगा तो आप अगर आप profit में हो तो आप बेच के निकल जाएगे क्योंकि market में और भी correction हो सकता है ठीक है फॉर्स्ट लेबल यह सेकंड लगबग 600 रुपे के आसपास है तो आप आपको जैसा लगे वैसा आप करिए देखें मैंने आपको बता दिया आपको क्या करना है ठीक है और जो हमारे एक लिस्ट में पांच में नंबर पे जो है company उस company का नाम है अगर हम इस स्टॉक की बात करें अगर हम इस स्टॉक की बात करें तो एक अलकल माइन जो company है वो भी एक स्माल कैप है और specialty chemical में यह काम कर दिये और यहां पे अगर हम इस स्टॉक की bound week high की बात करें तो 3587 रुपे के आसपास है और अगर हम bound week low की बात करें तो लगबग 2560 र रुपे के आसपास है market capitalization बहुत ही बढ़िया है लगबग 13447 करोन का market capitalization है अगर हम यहां पे share holders की बात करें तो लगबग 2.1 लाक share holders है देखे अगर हम one year return की बात करें तो लगबग 21% यहां पे आपको देखने को मिल ला है और अगर हम यहां पे इस स्टॉक की बात करें त तो देखे इस स्टॉक का भी support label आपको देखने को मिल ला है जो support label वो लगबग 2500 रुपे के आसपास बहुत ही बड़ा support label है अगर यहां पे support लेता है first support label तो आप यहां पे buying करिए और आपका stop loss जरूर होना चाहिए ठीक है और देखे एक next company है बहुत ही popular company है बहुत ही बात करें तो पहुत ही मज़ेदार और पहुत ही दमदार company है company का नाम है SRF Limited जो की large cap है और diversify chemical में काम करती है देखे यह कई काम करती है बहुत ही काम करती है टेकिनिकल टेक्स्टाइल पेकेजिंग फिल्म्स और पहुत ही chemical वगरा बनाती है और अगर हम इस स्टॉक की बात क करें तो यह लगबग बाउन बिक जो इसका हाई था 2865 रुपए का बाउन बिक हाई था और 2002 रुपए का बाउन बिक लो market capitalization की बात करें तो 63,009 करोन के आसपास इसका market capitalization है और shareholder लगबग 2.6 लाग shareholder थे ठीक है यही होती है large cap stock की capacity जल्दी यह गिरते नहीं है केवल मात्र एक साल में 9% की गिरावट आपको यहाँ पर देखने को मिल लिए बस वो भी इसी महीने में इसी महीने में जो कि यह 8% गिरा नहीं तो यह जल्दी गिरता नहीं ठीक है और यह इतने गिरावट market के बाउचूद भी यह company अभी तेज जे देखिए इसका कुछ तो event है event क्या है वो earning result आने वाला है 30 तारीक को ठीक है अब देख सकते हैं और अगर हम इस stock की बात करें तो यह भी लगबग 2131 के आसपास यह मिल ला है और अगर हम यहाँ पर बात करें यहाँ पर आप देख सकते हैं तो इस company में तेजी कितनी बहुत ही चबरदस्त है और यहाँ पर जो support लेगा वो लगबग 2000 रुपे के आसपास इस stock में बड़ा support है जो कि आप यहाँ पर buying लेके आप थोड़ा सा wait करें और एक अच्छी opportunity है अगर यहाँ से correction होता है तो आप थोड़ा सा रुकें एक new label के आसपास आप यहाँ पर buying कर सकते हैं ठीक है तो यह खरीदने का एक बहुत ही अच्छा लेबल है आप यहाँ पर buying जरूर करें देखे हमारे जो एक next एक company है जो next company है बहुत ही सांदार है और अगर हम इस company की बात करें तो एक बहुत ही popular में मानी जाती है यह भी company क्योंकि बहुत ही return दिया है देखे जो company company का नाम है Apollo pipe है और यहां पर अगर हम बात करें तो यह भी अभी small company है बिल्डिंग product बनाने वारी company है जो कि pipe बहुत चीज़े बनाती है और अगर हम यहां पर बात करें तो 633 रुपए का high है bound big और bound big low की बात करें तो 402 रुपए का है और market का application की बात करें तो 1997 का bound big यहां पर market का application देखने को मिलना है shareholders की बात करें तो 39.8 K shareholders है और 504 रुपए के आसपास यह भी company चल लई है अब देख सकते हैं जो low है और high है उसी के सेम बीच में यह company अभी चल लई है और देखिए जो support का level है वो लगवग 400 रुपए के आसपास है देखिए first है 440 और 400 रुप बाइंग करें और बाइंग करने के बाद आप stop loss लगाना ना भूलिए ठीक है क्योंकि market है market में और भी करेक्सान आ सकता है कोई भरुसा नहीं है आपको लेकिन wait करना पहुत ही जरूरी है तेखिए जो और next company है next company की बात हम करें तो उसका नाम है BKT जो कि एक टायर और टाय बनाने वाली company है जिसका नाम है बाल कृष्ण इंडस्टीज बहुत ही famous नाम है जिसका नाम है BKT इसको BKT की नाम से जाना जाता है और अगर हम इस stock की बात करें तो यह stock एक बहुत ही reputed stock है और इसकी जो टायर की एक हम capacity समगते हैं वो बहुत ही far हुए बहुत ही और यह भले से mid cap है इतने mid cap के वज़े से भी यह भी केवल 5% गिरी है देखिए यहाँ पे और थे जी ही आपको देखने को मिले इतनी market के गिरावड में देखिए 2450 का high है 1690 का low है market cap लेजिसन 43,000 करोण का है और अगर हम यहाँ पे shareholders की बात करें तो 1.6 lakh shareholder है तबी लगब 2100 रुपे के आसपास यह company trade कर रही है अगर हम इस stock की chart की बात करें तो आप देखिए इस stock में जो chart बन रहा है वो मंतली chart आप देख सकते हैं यहाँ से अगर यह correction होती है तो फिर से यह लगबग 1800 रुपे के आसपास आएगी और जो एक support का label मिलना है वो 1800 रुपे के आसपा बहुत ही बड़ा support का label है पहले आप बाइंग यहां करिए और फिर stop loss लगाईए फिर wait करिए एक और भी नीचे आने की वहाँ पर आप बाइंग कर सकते हैं ठीक है और देखिए जो next company है हमारे list में उस stock का नाम है लेंसर container चुकि यह भी एक बहुत ही बढ़िया एक stock है और क 59 का bound big high है और 88 रुपे के आसपास यह bound big low है market capitalization लगबग 1140 के आसपास है और shareholders की बात करें तो 26.7k shareholders है small cap है logistic से माखाम करती है logistic मतलब कैसे इनका container जो है वो container ट्रांसपोर्ट होता है दूसरे जगह मतलब sip में यहां से भर के जाता है import export में यह काम आते हैं ठीक है और अगर हम इसकी बात करें तो यह लगबग 113 रुपे के भाव पी यह भी आपको मिल लई है तो थोड़ा सा wait करिए एक अच्छे label की label मैं आपको ब 160 रुपे के आसपास मैच होता है 160 रुपे से लेके 170 रुपे के आसपास अगर यह मिलता है तो आपको first buying कौन सी buying first buying आपको यहां पे करनी है और stop loss लगा के buying करनी है कि अगर यहां से correction होता है तो आप थोड़ा सा wait करके लगबग 130 रुपे के आसपास दूसरी second buying ले सकें चलि सबका मन पसंदीदा stock है देखिए यह stock गिरा तो बहुत जबर्दस से लेकिन जितने तेजी से यह गिरा है उतने तेजी से इसको उपर चलने में time नहीं लगेगी भले से यह stock कच्वे की चाल चलता है लेकिन बहुत ही तेजी से grow होता है और आप देखते ही देखते growth हो में 1340 रुपे के आसपास यहां पर bound big high देखने को मिल ला है 808 रुपे का bound big low market capitalization की बात करें तो 20,724 करोड का market capitalization share holders की बात करें तो 3.6 लाग share holders है और यह mid cap है footwear company में मतलब चपल जूता बनाने वरी यह company है लगबग 810 रुपे के आसपास यह company आपको मिल लाई है अगर हम यहां पर weekly chart देखें तो लगातार इस company में गिरावट होते हुए देख रही है अगर हम यहां पर यह मंतली चार लगाए तो आपको देखने को मिल लाए है कि यह company में कितनी जबरदस तेजी थी और बहुत ही जबरदस गिरावट देखने को मिले यह और यह अपना support का label भी तोड़ दिया है तो लगबग लगबग आपको यहां पर 700 रुपे के आसपास यह next support लेने की कोसिस करेगा तो आप यहां तक wait करिए अगर यहां पर अगर मिलता है तो आप buying करिए first buying की position मैं आपको यहां पर बता देता हूँ 700 रुपे के आसपास और वहां से आपको मिलता है तो आप buying करिए और stop loss आप लगा के रखिए ठीक है नहीं बहुत ही correction लगबग 50% discount के आसपास यह आपको company मिल लेए 40-45 कुछ दिन में वह भी मिल जाएगी 50% ठीक है ठीक है सारी company मैंने आपको बता दी अगर इन company में आपको invest करना है तो आप invest करिए लंबे समय में आप जरूर करोणपती बनेंगे और बहुत ही अच्छा return आपको देगा ठीक है करोणपती करोणपती बनने का मतलब है कि आपको उस तरीके से return मतलब पैसा भी लगाना पड़ेगा ऐसा नहीं कि आप सबका एक एक सेयर खरी ले तो आप करोणपती बनेंगे लेकिन आपको बहुत ही जादा समय लग जाएगा ठीक है तो मैंने सारी चीजे आपको बता दी आपको कैस इन्वेस्ट करना है को इन्वेस्ट करना है किस लेबल पर इन्वेस्ट करना है अगर फिर भी अगर फिर भी आपको कोई भी अगर confusion है आपको ऐसा लगता है कि यहाँ पर कुछ न कुछ ऐसा होना चाहिए तो आप जरूर मेरे comment section में आप जरूर वहाँ पर लिखें आप जो की कोसिस करूँगा ठीक है और जितने भी आपके फ्रेंड हैं सबको आप सेयर करिए जो सेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं वो जो नहीं करते आप उनको भी करिए क्यों ताकि वो भी एक अच्छा पैसा यहां से बना सके देखिए आप सभी लोगों को पता है कि अगर हम बैंक में इन्वेस्ट करेंगे तो 5-6% जादस जादा हमें साल का मिलेगा तो हम 5-6% ले के हम करेंगे क्या आप समझ रहे हैं तो उसी प्रकार में आपको बोड़ लाओ क्योंकि देखिए कभी भी हम अगर गिरावट में अगर हम इन्वेस्ट करेंगे तो हमें रिटन हाई की मिलने की संभावना रहती है तो आप जरूर अपने फ्रेंड को सेर करिए कि आप सेर मार्केट में आईए आप रिकमेंडेशन करिए कि आप सेर मार्केट में आईए आप धीरे धीरे सीखिए कैसे क्या करना है अगर उनको समझ में नहीं आएगा वो मेरे से कमेंट बॉक् थेंक यू फिरेंग।